हाय फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel legal help in Hindi में। फ्रेंड्स, आज के इस टॉपिक में हम बात करेंगे कुछ क्वेश्चंस के ऊपर, जैसे कि गवाह की उम्र कितनी होनी चाहिए, यानी कि जो कोर्ट में गवाही देता है उस विटनेस की एज कितनी होनी चाहिए। दूसरा ये कि गवाही और फाइनल जिरा यानी कि डिपोजिशन और फाइनल आर्ग्यूमेंट में एक अच्छे जज को किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। और एक क्वेश्चन ये कि इकबालिया बयान क्या होता है और इसके नियम क्या होते हैं। और एक लास्ट क्वेश्चन ये कि क्या कोई व्यक्ति पुलिस या फिर कोर्ट की पूछताछ के समय अगर चुप रहता है तो क्या उसकी चुप्पी को उसके खिलाफ यूज़ किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता। तो जानेंगे इन क्वेश्चंस के आंसर आज के इस वीडियो में, तो शुरू से आखिर तक जुड़े रहिए इस वीडियो के साथ। तो सबसे पहले बात करते हैं पहले क्वेश्चन की कि कोर्ट में गवाही देने के लिए एक विटनेस की एज क्या होनी चाहिए। तो मेरे अनुसार कोई भी व्यक्ति कोर्ट में गवाही दे सकता है जिसे कि कोर्ट ये माने कि उसकी मेंटली जो स्टेटस है वो बिल्कुल सही है और वो सवालों के जवाब दे सकता है, और उसमें उम्र का होना कोई गवाही देने में अयोग्यता नहीं माना जाता। कई बार ऐसा भी होता है कि परिवार में हिंसा के दौरान बच्चों की गवाही ली जाती है, ये सोचकर कि बच्चे ने जो भी देखा होगा उसमें वो झूठ ना लगाकर जो उसने घर में होते हुए देखा होगा वही वो पुलिस या कोर्ट को बताएगा। पर जो 12 साल से कम आयु का बच्चा होता है उस बच्चे से शपथ पत्र लेने का कोई नियम लागू नहीं होता, पर उसकी गवाही को कोर्ट में माना जा सकता है। इसी तरह एक किडनैपिंग के मामले में दिल्ली हाई कोर्ट ने केवल पाँच साल के बच्चे की गवाही के आधार पर ही किडनैपर को उम्र कैद दे दी थी, क्योंकि वो पाँच साल का बच्चा वही था जिसका कि किडनैप हुआ था, तो उसकी गवाही को माना गया। तो कोर्ट में गवाही देने के लिए उम्र का ऐसा कोई मैटर नहीं होता। तो अगला क्वेश्चन की बात करें कि गवाही और फाइनल जिरह के दौरान एक अच्छे जज को क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले हमें एक बात जान लेनी चाहिए कि जो वकालत जैसा पेशा होता है वो बहुत ही दांव पे चलाने वाला प्रोफेशन है। अगर जज गवाही या फिर फाइनल बहस के दौरान सावधान होकर ना सुने, कोई भी पार्टी का वकील उसका गलत फ़ायदा उठा सकता है और जो न्याय है वो अन्याय बन सकता है। कोर्ट में दोनों पक्षों के जो वकील होते हैं वो अपने क्लाइंट को रिप्रेजेंट करते हैं, पर यह ज़रूरी नहीं होता कि दोनों पक्षों के वकील बराबर की टक्कर लेने वाले हों। अगर दोनों पार्टियों में से कोई एक वकील नया हो तो सामने वाले वकील को ठीक ढंग से काउंटर नहीं कर पाएगा और तेज़ तरार वकील जो है वो अपनी मर्ज़ी से क्वेश्चन पूछकर दूसरे वाले को कमज़ोर बना देगा। इसलिए जज को बीच-बीच में खुद भी इंटरफेरेंस करके प्रोसीडिंग को रोकना पड़ता है और दोबारा से चालू करवाना पड़ता है। जो क्रिमिनल केसेस होते हैं उसके जो वकील होते हैं वो काफ़ी तेज़ तरार वकील होते हैं। वो कोर्ट में गवाह को अपने क्वेश्चंस पूछकर नर्वस कर सकते हैं और टेढ़े मेढ़े क्वेश्चन पूछकर वो केस को अपनी तरफ भी कर सकते हैं।
कुछ वकील गवाह के सामने तेज बोलते हैं, आंखें दिखाकर बोलते हैं ताकि गवाह नर्वस हो जाए और मायूस हो जाए। कुछ वकील अपने गवाहों को प्यार से अपने मतलब से पूछकर गवाह को फंसाने की कोशिश करते हैं, तो कुछ गवाह से गलत लीडिंग क्वेश्चन पूछकर उनसे कुछ उगलवाने की कोशिश करते हैं। तो कई बार जज को उनको खुद भी टोकना पड़ता है कि आप इस तरह के सवाल कोर्ट में नहीं पूछ सकते। इस तरह के क्वेश्चन जो केस से रिलेटेड ना हो उनको पूछने से रोकना पड़ता है। तो जज का ये काम होता है। तो एक जज की ये ड्यूटी होती है कोर्ट में कि वो इरेलीवेंट क्वेश्चंस को पूछने से मना करे और ये देखता है कि फाइनल आर्ग्यूमेंट में कोई किसी के साथ नाइंसाफ़ी ना हो और गवाह को पजल करने की कोई कोशिश ना करे। अगला क्वेश्चन लेते हैं कि इकबालिया बयान क्या होता है और इसके नियम क्या होते हैं। जब कोई आरोपी अपनी मर्जी से किसी अपराध के रिलेशन में ये दावा कर देता है कि मैं अपराध का सच जानता हूँ और कहता है कि मेरी बताई गई सभी बातें सच हैं, मैं अपनी मर्जी से बिना किसी दबाव में अपना बयान दर्ज कराना चाहता हूँ, इसी को इकबालिया बयान कहा जाता है। इकबालिया बयान का मतलब होता है जुर्म को कबूल करना या अंग्रेजी में इसे कह सकते हैं Confession करना। किसी पुलिसकर्मी या फिर पुलिस अधिकारी को इकबालिया बयान देने के लिए गवाह को ना तो फुसलाना चाहिए और ना ही अपनी धम ना ही कोई धमकी देनी चाहिए और ना ही कोई पुलिसकर्मी उससे कोई वादा कर सकता है। एक इकबालिया बयान को मजिस्ट्रेट ले सकता है। मजिस्ट्रेट को इकबालिया बयान देने वाले व्यक्ति को ये स्पष्ट कर देना चाहिए कि वो इकबालिया बयान देने के लिए मजबूर नहीं है, उसे किसी तरह से डराया या धमकाया गया नहीं है। और ये भी बताना पड़ता है कि इकबालिया बयान उसके खिलाफ सबूत के रूप में पेश किया जा सकता है। एक मजिस्ट्रेट इकबालिया बयान को तभी दर्ज करता है जब वो पूरी तरह से संतुष्ट हो जाता है कि जो व्यक्ति इकबालिया बयान दे रहा है वो अपनी मर्जी से दे रहा है। मजिस्ट्रेट को ये रिटर्न में ये घोषित करना होता है कि उसे बयान देने वाले व्यक्ति के अधिकारों के बारे में समझा दिया गया है और मजिस्ट्रेट को ये भी लिखना पड़ता है कि बयान उसकी मौजूदगी में लिया गया है और बयान देने वाले को पढ़कर भी सुनाया गया है। अगर कोई व्यक्ति पुलिस को कोई इकबालिया बयान देता है और पुलिस को ये लगे कि जो इकबालिया बयान देने वाला व्यक्ति है उसके खिलाफ शक करने का कोई उचित आधार नहीं बन रहा है, तो ये अधिकार है कि वो उस व्यक्ति को अंडरटेकिंग लेकर वो बताए गए समय पर पुलिस या फिर मजिस्ट्रेट के सामने पेश कर सकता है। तो पुलिस उस व्यक्ति को एक अंडरटेकिंग लेकर ये बता सकती है कि इस समय पर पुलिस या फिर मजिस्ट्रेट के सामने पेश होना है, तो इस शर्त पर उसे छोड़ा जा सकता है या फिर उसे मजिस्ट्रेट के सामने पेश भी किया जा सकता है। तो अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की कि अगर कोई व्यक्ति पुलिस या कोर्ट के पूछताछ के दौरान चुप रहता है तो क्या उसकी चुप्पी को उसके खिलाफ यूज़ किया जा सकता है?
तो उसका आंसर है बिल्कुल नहीं, जो कि संविधान के आर्टिकल बीस तीन कहता है कि कोई भी व्यक्ति पूछताछ के समय चुप रह सकता है। उसकी चुप्पी का प्रयोग उसके खिलाफ एविडेंस के रूप में यूज़ नहीं किया जा सकता। सीआरपीसी की धारा एक सौ इकसठ दो और 313 और 315 भी मौन रहने के अधिकार को स्वीकृति देता है। तो इसलिए अगर कोई व्यक्ति पूछताछ के दौरान चुप रहता है तो उसकी चुप्पी को उसके खिलाफ यूज किसी भी तरह से नहीं किया जा सकता। तो फ्रेंड्स, ये था आज का हमारा वीडियो कुछ क्वेश्चंस के ऊपर। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप law से रिलेटेड कोई क्वेश्चंस की क्वेरी करना चाहते हैं तो मुझे कमेंट भी कर सकते हैं, मैं कोशिश करूँगी उसके ऊपर भी वीडियो जल्दी लेकर आऊँ। और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करिए। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.